जो स्त्री यह सात प्रकार के काम करे तो समझ लेना कि वह अपने पति से प्यार नहीं करती है। आज मैं बात कर रही हूँ पति और पत्नी के बीच प्रेम के बारे में। आपस का तालमेल, आपस में प्रेम और अनुराग दाम्पत्य जीवन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए बात करते हैं कि कौन सी ऐसी स्त्रियां हैं जो अपने पति से प्रेम नहीं करती है। वीडियो कंटिन्यू रहेगा, लेकिन उससे पहले आप सभी लोगों के माइंड की कसरत के लिए एक सवाल। लड़की के पास ऐसी कौन सी चीज होती है जो शादी के पहले भी होती है और शादी के बाद भी होती है, लेकिन शादी वाले दिन नहीं होती है? जवाब जरूर दीजिएगा। सही जवाब देने वालों के नाम मैं हर संडे सुबह आठ बजे फेसबुक पेज और यूट्यूब पर लाइव अनाउंस करती हूँ, तो लाइव जुड़ना बिल्कुल भी ना भूले। अगर आप कॉन्टेस्ट में भाग लेते हैं और मंथ के विनर बनते हैं तो आपको हमारी तरफ से एक शानदार गिफ्ट दिया जाता है, तो कॉन्टेस्ट में भाग लेना बिल्कुल भी ना भूले। तो चलिए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। सबसे पहली बात, जो स्त्री अपने पति से दूर रहना पसंद करती है, जो ये चाहती है कि उसका पति कब दूर चला जाए, पति इस कमरे में तो पत्नी उस कमरे में, तो समझ लेना कि वह पत्नी अपने पति से खुश नहीं रहती है। ऐसी महिलाएं मौका ढूंढती रहती है कि कब उनका पति उनसे दूर जाए, कब वो किसी काम से बाहर जाए। ऐसा तभी होता है जब वो दिल से आपसे प्यार नहीं करती या फिर वो किसी और से प्यार करती है। बताया तो यही गया है कि इस तरह की महिलाएं अक्सर अकेले रहना पसंद करती हैं। दूसरी बात यह है कि जिस स्त्री को आपकी बातें पसंद ना आती हो और वो हर समय अपने पति से गुस्से में रोब झाड़ती रहती हो, तो समझ लेना उसके दिल में आपके लिए जगह नहीं है। इस तरह का व्यवहार साफ जाहिर करता है कि आपकी अच्छी बातें, जो काम की बातें होती है, जो इम्पोर्टेंट बातें होती है, उस बात को भी वो गंभीरता से नहीं लेती है। आपकी कही गई मधुर वाणी में भी उसे कोई बात अच्छी नहीं लगती। अगर वो गुस्से से भरी हो तो समझ लेना कि वो आपसे प्यार नहीं करती है। तीसरी बात, जो पत्नी अपने पति के दुख सुख को नहीं समझती हो, पति चाहे कितना भी परेशान हो या फिर उसे कोई रोग हो या दुखी हो, यदि आपकी पत्नी आपके दुखों को अनदेखा करती है, आपको सांत्वना देने की बजाय वो आपसे दूर रहती है, आपकी परेशानी में आपका साथ नहीं देती, तो वो आपकी हितैषी नहीं है। पति पत्नी के विचारों में भले ही तालमेल ना बैठे, लेकिन दुख और तकलीफ के समय साथ तो देना ही चाहिए। किसी को गंभीर रूप से दुखी देखकर पड़ोसी भी साथ दे देते हैं, लेकिन घर में अगर पत्नी ही बात ना पूछे, उसे आपके दुख और तकलीफ से कोई सरोकार ना हो, तो समझ लेना वो आपसे प्यार नहीं करती। चौथा काम, जो स्त्री आपसे छल कपट करे, झूठ बोले, आपके घर ना रहने पर वो स्थिर ना रहे, उसे एक दूसरे के घर में जाकर बैठना अच्छा लगता हो, वो आपके घर में कम और पड़ोसियों के घर में ज्यादा रहती हो, वो आपके घर आने पे घर आती हो और आपके घर से जाने के बाद ही घर से बाहर चली जाती हो, तो समझ लेना वो आपको नहीं चाहती है। पांचवी बात, जो स्त्री आपकी स्थिति देखते हुए काम ना करती हो, आपको ध्यान में रखते हुए जो शौक ना करे, उसे केवल अपने ही शौक से मतलब हो, उसे घर परिवार और बच्चों से कोई मतलब ना हो, उसका ध्यान सिर्फ अपने शौक पूरे करने में हो, जो आप पर कुछ भी करके मनोरंजन की चीजों को लाने का दबाव बनाती हो, चाहे इसके लिए आपको कर्ज ही क्यों ना लेना पड़े, जो आपसे पैसे होने पर मीठी मीठी बातें करे और पैसे ना होने पर सीधे मुंह बात ही ना करे, तो ध्यान रखना वो आपकी शुभचिंतक नहीं है। छठवीं बात, जो महिलाएं दूसरों के सामने पति को अपशब्द बोलती हो, घर में कभी सीधे मुंह बात न करती हो, उनका ये असंभव भरा बर्ताव बताता है कि उनके मन में पति के लिए कोई प्यार नहीं है। अक्सर बहुत सी महिलाएं मित्रों और रिश्तेदारों के सामने पति को अपमानित करती हैं, दूसरों से निंदा करती है। अगर बाहर का कोई व्यक्ति घर में आ जाए तो उसकी जम के खातिरदारी करती है और पति को चाय तक के लिए नहीं पूछती है। इस तरह का बर्ताव उनके दूषित चरित्र को उजागर करता है। ऐसा आचरण उन्हीं स्त्रियों का होता है जो चरित्रहीन होती हैं। सातवां कारण, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, दर्शकों, अक्सर कई बार ऐसा होता है कि बहुत सी स्त्रियां अपने पति के दुर्व्यवहार के कारण भी उनसे दूर चली जाती हैं। उनका अनुराग, उनका प्रेम उनके पतियों के लिए नहीं रह जाता है। पति से प्रेम ना होना, इसका कारण कहीं ना कहीं पुरुष ही होते हैं। जैसे कि किसी का स्वभाव बहुत ही क्रोधी है, कोई भी बात शांति से कर ही नहीं सकते, हर बात को वो क्रोध में ही कहता है और अपने क्रोध भरे शब्दों से अपनी पत्नी को घायल करता रहता है, जिससे कि स्त्री के अंदर का अनुराग नष्ट हो जाता है। दूसरा कारण है पति का नपुंसक होना, तो यह भी कारण बनता है स्त्रियों का पर पुरुषों में आसक्त होने का। तीसरा कारण है वे पुरुष जो बात बात में स्त्री को दंड देते रहते हैं, छोटी छोटी बातों पर मारना पीटना शुरू कर देते हैं। यह दोष स्त्री के प्रेम को आपसे दूर कर देता है। चौथा कारण है पुरुषों का प्रेम ना करना। प्रेम की भाषा पशु पक्षी भी समझते हैं। जब किसी पुरुष में इस बात का अभाव होता है तो स्त्रियों की व्यवस्था होती है कि वह पुरुषों से प्रेम नहीं करती है। कहते हैं एक तरफा प्रेम नहीं होता है। दोस्तों, पांचवा कारण है पुरुषों का परदेश में अधिक रहना। कभी-कभी ऐसा होता है कि पुरुष परदेश में ज्यादा रहते हैं और अपनी पत्नी की ओर ध्यान नहीं देते हैं। ऐसे में उनकी पत्नियां भी अधिकतर दूर हो जाती हैं। छठवां कारण है पुरुष का अति दरिद्र और रोगी होना। सातवां कारण है पुरुषों का दूसरी औरतों से आसक्त हो जाना। पुरुषों का ऐसा व्यवहार आपसे प्रेम ना करने के लिए मजबूर करता है, फिर वह दूसरे पुरुषों का सहारा पकड़ लेती है। दोस्तों, पुरुषों को चाहिए कि जो स्त्री अपनी ओर से प्रेम नहीं करती है उनकी चाहे जो भी मजबूरी हो, लेकिन अगर आपके इन दोषों की वजह से आपकी पत्नी आपसे दूर जा रही है तो यह ठीक नहीं है। आप अपने दुर्गुणों को यत्न पूर्वक छोड़कर स्त्रियों को स्वयं से दूर जाने से रोक सकते हैं। अगर आपको यह बात समझ में आ गई है तो आज से ही यत्न करना शुरू करें। कमेंट करके मुझे जरूर बताएं कि आप इन बातों से सहमत हैं या असहमत।
अगर आप इमोशनल इंटेलिजेंट बनना चाहते हैं, रिश्तों को अच्छे तरीके से समझना चाहते हैं, ई बुक को आप पढ़ सकते हैं। ई बुक को परचेस करने के लिए लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या अगर आप यह वीडियो फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो मैसेंजर करके भी लिंक प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप counselling चाहते हैं, one to one phone call पे बात करना चाहते हैं, या मुझसे लाइव जुड़ के अपनी समस्या का समाधान चाहते हैं तो मंडे, वेडनेसडे और सैटरडे शाम आठ बजे फेसबुक पेज पर मैं लाइव आती हूँ। तो स्क्रीन पर फेसबुक आईडी शो हो रही है, आप उसे फॉलो जरूर कर लें। मैसेंजर करके call book कर सकते हैं और फेसबुक में लाइव जुड़कर भी अपनी समस्या का समाधान पा सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर ज्यादा से ज्यादा करें, क्योंकि आपका एक शेयर किसी की लाइफ में बहुत बड़ा परिवर्तन ला सकता है। अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि जब भी कोई वीडियो मैं अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। फेसबुक पर है तो फॉलो जरूर करें और स्टार देके सपोर्ट करें। धन्यवाद।